Hello everyone, this side Monika Yadav, hope you all good. आज की इस वीडियो में मैं आपको एट्थ क्लास की सेल्फ प्रैक्टिस 12f करवाऊंगी। ये 12f एक्सरसाइज का थर्ड पार्ट है। इससे पहले मैं दो वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ, उनमें मैंने क्वेश्चन वन टू नाइन करवाया था। इस वाली वीडियो में हम क्वेश्चन टेन टू ट्वेल्व करेंगे। चलो अभी क्वेश्चन टेन करते हैं। क्वेश्चन टेन देखिए, find the number of coin one decimal five centimetre in diameter and zero decimal two centimetre thick which should be melted to form a right circular cylinder of height 10 centimeter and diameter four decimal five centimeter. हमें बताना है कि कितने कॉइन्स लगेंगे। कॉइन का डायमीटर यहाँ गिवन है और कॉइन की थिकनेस यहाँ पे दी हुई है। इन कॉइन को मेल्ट करके एक राइट सर्कुलर सिलेंडर बनाना है जिसकी हाइट है टेन सेंटीमीटर और डायमीटर है फोर डेसिमल फाइव सेंटीमीटर। जब भी हम किसी चीज़ को मेल्ट करके न्यू चीज़ बनाते हैं तो हमें क्या चाहिए होती है, वॉल्यूम चाहिए होती है। ठीक है, यहाँ पे हम लिखते हैं volume of the coin. Coin की वॉल्यूम निकालते हैं। कॉइन किस शेप में होता है, सिलेंडर की शेप में होता है ना, तो उसकी वॉल्यूम क्या होती है, pi r square h. Pi की value twenty two upon seven into r. Radius हम कैसे निकालते हैं, डायमीटर को टू से डिवाइड करके, इसलिए आएगा one decimal five upon two into one decimal five upon two, क्योंकि आर की पावर टू होती है ना, इंटू हाइट। हाइट क्या है, ज़ीरो डेसिमल टू। ओके जी, अभी हम सबका डेसिमल और हटा लेते हैं। यह आएगा twenty two upon seven into fifteen upon twenty into fifteen upon twenty into two upon ten. ठीक है, अभी हम इसको सिंप्लीफाई और करते हैं। टू के टेबल से काटते हैं, टू वन ज़ा टू, टू फाइव ज़ा टेन, इस फाइव से काटते हैं, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन। ठीक है, आगे फाइव से काटते हैं फिर फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन। ठीक है, अभी टू की टेबल से काटते हैं, टू टू ज़ा फोर, टू इलेवन ज़ा ट्वेंटी टू। इलेवन को मल्टीप्लाई करेंगे नाइन से तो क्या आएगा, नाइन्टी नाइन, और नीचे क्या आएगा, सेवन को मल्टीप्लाई किया ट्वेंटी से तो वन फोर्टी, और उसको फिर टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, टू एट्टी। वॉल्यूम किस में निकल के आती है, क्यूबिक सेंटीमीटर में। अभी हम वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर निकालेंगे। Volume of cylinder Pi r square h. Pi की जगह पे ट्वेंटी टू अपॉन सेवन रख दिया। आर की जगह पे यहाँ पे क्या लेना है, देखो उसमें जो सर्कुलर सिलेंडर है उसका डायमीटर दे रखा है फोर डेसिमल फाइव, तो इसको हम टू से डिवाइड करेंगे, तब रेडियस निकलती है ना, डायमीटर से रेडियस निकालनी होती है, ठीक है। इनटू हाइट क्या है, टेन दे रखा है। इनका भी हम डेसिमल हटाते हैं पहले, twenty two upon seven into forty five upon twenty into forty five upon twenty into ten. एक ज़ीरो से एक ज़ीरो काटते हैं, टू वन ज़ा टू, टू इलेवन ज़ा पे ये कट गया। अभी इसको फाइव की टेबल से काटते हैं, फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ठीक है। इलेवन को नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन्टी नाइन, फिर उसको हम फोर्टी फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो four thousand four hundred fifty five आएगा, ठीक है। और सेवन को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी एट आएगा। वॉल्यूम जो है क्यूबिक सेंटीमीटर में आती है। अभी हमें निकाल के क्या देना है, number of coins. Number of coins कैसे आएगा, जो वॉल्यूम है सिलेंडर की उसको डिवाइड करेंगे कॉइन की वॉल्यूम से। Volume of cylinder divide by volume of coin. Cylinder की वॉल्यूम क्या आई थी, four thousand four hundred fifty five upon twenty eight. इसको डिवाइड करना है, आप चाहे तो बार का निशान लगा के नीचे कर सकते हो, बट मैं यहाँ डिवाइड का साइन लगा के, अ, कॉइन की वॉल्यूम रख रही हूँ। कॉइन की वॉल्यूम की क्या थी, ninety nine upon two hundred eighty. आप लोग अच्छे से जानते ही हो कि रेशनल नंबर को हम कैसे डिवाइड करते हैं। डिवाइड के प्लेस पे मल्टीप्लाई का साइन लगाते हैं और सेकंड वाले नंबर का रेसिप्रोकल कर देते हैं, इसलिए यहाँ आएगा two hundred eighty upon ninety nine. Twenty eight की टेबल से काटते हैं, ट्वेंटी एट वन ज़ा, ट्वेंटी एट टेन ज़ा पे ये कट गया। नाइन्टी नाइन के टेबल से ही काटते हैं, नाइन्टी नाइन वन ज़ा, और ये जाएगा फोर्टी फाइव पे। फोर्टी फाइव को टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा फोर हंड्रेड फिफ्टी कॉइन्स। ये हमारा आंसर कॉइन्स में आएगा। क्वेश्चन इलेवन देखिए, the metal with the volume of one thousand four hundred ninety six cubic centimetre is use to cast a pipe. इतनी वॉल्यूम का कोई मेटल है और उससे एक पाइप बनाया जाता है। पाइप की लेंथ हमें गिवन है और इंटरनल रेडियस गिवन है, आठ सेंटीमीटर उसकी इंटरनल रेडियस है, तो हमें आउटर रेडियस फाइंड आउट करके देनी है। आप लोग पाइप देखते हो ना, पाइप में अंदर होल होता है, तो देखो अगर ये ऊपर से मैं पाइप बना रही हूँ, पाइप कुछ ऐसा है, ठीक है, इसके बाहर एक और रेडियस है, अंदर वाली रेडियस गिवन है, बाहर वाली हमें फाइंड आउट करनी है, और इसकी लेंथ, इसका मतलब इसकी हाइट गिवन है हमें, ठीक है। यहाँ हम लिखते हैं रेडियस वन जो कि है आठ सेंटीमीटर और हाइट कितनी है ट्वेंटी एट सेंटीमीटर। यहाँ पे वॉल्यूम दिया है मेटल का, आप चाहे तो इसको वॉल्यूम ऑफ मेटल भी लिख सकते हो, मैं इसको वॉल्यूम ऑफ पाइप लिखूंगी क्योंकि इस मेटल से पाइप बनने वाला है। Volume of pipe that is equal to one thousand four hundred ninety six cubic centimetre, ठीक है। हमें रेडियस टू फाइंड आउट करके देनी है। वॉल्यूम का रूल रखते हैं। वॉल्यूम का रूल क्या होता है? Pi r square h. But यहाँ सिर्फ हम आर नहीं रख सकते क्योंकि यहाँ आउटर और इनर, अ, रेडियस दिया हुआ है। दैट्स वाई हम यहाँ क्या रखेंगे, पाई इंटू आर टू, क्योंकि जो रेडियस, अ, बाहर वाली है वो बड़ी होगी, का स्क्वायर माइनस आर वन का स्क्वायर, ठीक है। इनको एक ब्रैकेट में रखते हैं, into height that is equal to one thousand four hundred ninety six. Okay, pi की जगह पे क्या आता है, twenty two upon seven into R two का स्क्वायर, ये ऐसे ही रहेगा, माइनस आर वन हमें क्या दिया हुआ है एट, इसलिए एट का स्क्वायर इंटू हाइट, हाइट हमें गिवन है twenty eight equals to one thousand four hundred ninety six. Okay, देखो ये ट्वेंटी टू अपॉन सेवन के हम ट्रांसपोजिंग कर रहे हैं राइट हैंड साइड, तो यहाँ पे हमारे पास बचेगा आर टू का स्क्वायर माइनस एट का स्क्वायर कितना होता है सिक्सटी फोर, और इस ट्वेंटी एट की भी हम ट्रांसपोजिंग कर रहे हैं राइट हैंड साइड। ओके, तो यहाँ पे हमारे पास आएगा one thousand four hundred ninety six into seven, देखो मल्टीप्लाई में आएगा क्योंकि ये इधर डिवाइड कर रहा था, तो ये जब राइट हैंड साइड जाएगा तो ये मल्टीप्लाई करेगा, बट ट्वेंटी टू मल्टीप्लाई कर रहा था और ये राइट हैंड साइड जाएगा तो ये डिवाइड करेगा, लाइक इसी तरह से ट्वेंटी एट भी डिवाइड करेगा। अभी हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे, सेवन की टेबल से काटते हैं, सेवन वन जा सेवन, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, फोर की टेबल से काटते हैं, फोर वन जा फोर, और फोर से इसको डिवाइड करेंगे तो आएगा थ्री हंड्रेड सेवेंटी फोर। ये देखो इलेवन की टेबल में दोनों आते हैं, इलेवन की टेबल से काटते हैं, इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू, यहाँ पे इलेवन थ्री ज़ा और इलेवन फोर जा पे ये गया। अभी ये टू की टेबल से कट रहा है, यहाँ पे ये सेवनटीन आ गया हमारे पास।
Are to का square minus sixty four equal है सेवनटीन के। इस सिक्सटी फोर की भी हम ट्रांसपोजिंग कर देते हैं राइट हैंड साइड, तो हमारे पास बचेगा are to का square equals to seventeen plus sixty four. Sixty four इधर माइनस का साइन के साथ था ना, इधर आएगा तो वो ऐड करेगा। Are to का स्क्वायर इक्वल टू एट्टी वन, और ये स्क्वायर हमें हटाना है तो जो नंबर राइट हैंड साइड है उसका हमें अंडर रूट करना होगा। एट्टी वन का अंडर रूट क्या निकल के आता है? नाइन। तो are to हमारे पास क्या आ गया? नाइन सेंटीमीटर। आउटर रेडियस ही हमें फाइंड आउट करनी थी जो कि है नाइन सेंटीमीटर। क्वेश्चन ट्वेल्व देखिए, कोई रेक्टेंगुलर पेपर जिसकी लेंथ है फोर्टी फोर, ठीक है, और जिसकी ब्रेथ है सिक्स सेंटीमीटर, ऐसा कोई रेक्टेंगुलर पेपर है, ठीक है, उसको रोल करके एक सिलेंडर बनाया जा रहा है। और यहाँ पे बताया गया है जो सिलेंडर की हाइट है ना वो उसकी चौड़ाई के बराबर है, मतलब छः के बराबर उसकी हाइट है। तो हमें रेडियस ऑफ द सिलेंडर बताना है। देखो जो ये फोर्टी फोर है, जब इसको रोल किया जाएगा तो ये सरकमफ्रेंस बनेगा सिलेंडर का, इसलिए मैंने लिखा circumference equal to forty four centimetre. Circumference का रूल क्या होता है? Two pi R, that is equal to forty four. इसी की हेल्प से हम निकाल देंगे। हमें हाइट जो है सिक्स सेंटीमीटर सीधी दिखा देनी है, क्योंकि यहाँ पे दिया हुआ है कि जो हाइट है वो विड्थ के इक्वल है, ठीक है। टू इंटू पाई की वैल्यू क्या होती है? Twenty two upon seven into R equal to forty four. Two को ट्वेंटी टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो forty four upon seven into R equal to forty four. इनकी ट्रांसपोजिंग कर देते हैं राइट हैंड साइड, तो यहाँ पे हमारे पास सिर्फ आर रह जाता है। ये सेवन मल्टीप्लाई होगा क्योंकि ये आर को डिवाइड कर रहा था, और फोर्टी फोर नीचे आएगा। फोर्टी फोर से फोर्टी फोर कट जाएगा और हमारे पास रेडियस क्या आ चुकी है? Seven centimetre. R equal to seven centimetre, ये हमारा आंसर है। आप लोगों की सेल्फ प्रैक्टिस 12f कंप्लीट हो चुकी है। Hope you like this video. If you like then press like button and share with your friend. I will upload your next video soon. Till then bye bye, take care, stay connected.